Let's do question number 24th of exercise 3B, that is linear equation two variable. Question number 24 is solve for x and y. हमें x और y की वैल्यू निकालनी है। हमें इक्वेशन दे रखी है one upon two x plus one upon three y equals to two and second equation दे रखी है one upon three x plus one upon two y equals to thirteen upon six. यहाँ पे x और y इक्वल नहीं है ज़ीरो के, क्योंकि अगर ज़ीरो के इक्वल हुए तो वैल्यू इनफाइनाइट पहुँच जाएँगी। तो हम अपनी इक्वेशंस लिखते हैं। हमारी फर्स्ट इक्वेशन थी one upon two x plus one upon three y equals to two, ये हमारी फर्स्ट इक्वेशन थी। और सेकेंड इक्वेशन थी one upon three x plus one upon two y equals to thirteen upon six, ये हमारी सेकेंड इक्वेशन थी। जब भी अपॉन की वैल्यूज़ आती थी, अपॉन में वेरिएबल्स आते थे, तो हम उसको लेट कर लेते थे। तो let one upon x equals to a and one upon y equals to b. तो ये कितना आ गया वन अपॉन टू ए, ये वाला यहाँ पे वन अपॉन एक्स को ए मान लिया तो वन अपॉन टू ए, इसी तरीके से one upon three b plus one upon three b equals to two. हम क्या लेंगे, एलसीएम लेंगे। टू और थ्री दोनों ऑपोजिट है, मतलब कि कुछ भी कॉमन नहीं है, तो आपस में मल्टीप्लाई हो जाएंगे। फिर इस थ्री की मल्टीप्लाई इधर और टू की इधर, तो ये आया six three into one a plus two into one b equals to two. तो ये आ गया three a plus two b upon six equals to two और three a plus two b equals to, ये सिक्स इधर मल्टीप्लाई हो गया तो टू मल्टीप्लाइड बाय सिक्स, तो ये आ गया three a plus two b equals to twelve. ये आ गई हमारी थर्ड इक्वेशन, राइट। अब हम फोर्थ इक्वेशन का देखिए, इसी तरीके से one upon three a plus one upon two b equals to thirteen upon six. तो हमने एलसीएम लिया, ऑपोजिट मतलब कुछ भी कॉमन नहीं था तो वही सिक्स आ गया, और टू की मल्टीप्लिकेशन वन ए में प्लस थ्री की मल्टीप्लिकेशन वन बी में इक्वल्स टू थर्टीन अपॉन सिक्स। तो ये आया two a plus three b upon six equals to thirteen upon six. Friends, एक इम्पॉर्टेंट बात Class 10th में मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, शायद आप लोग मोस्टली जानते होंगे। जब भी ये पूरा डिवाइड में होता है, इधर भी और इधर भी, और नीचे सेम डिनोमिनेटर्स होते हैं, तो हम इसको यहीं पे काट देते हैं। नहीं तो अगर आप देखें वैसे भी कटेगा, अगर मैं इसको इधर इनटू में ले जाऊं तो सिक्स अपॉन सिक्स से कट जाएगा। तो हम क्या करेंगे, वो स्टेप ना करके यहीं की यहीं काट देंगे। This is an important step which मुझे पता है कि आप लोगों को पता होगा, लेकिन मैं आपको क्लियर कर देती हूँ। तो ये हमारी इक्वेशन क्या आ गई, two a plus three b equals to thirteen. ये आ गई हमारी फोर्थ इक्वेशन, राइट। अब हमारी थर्ड इक्वेशन और फोर्थ इक्वेशन लिख लेते हैं। तो ये थी three a plus two b equals to twelve, हमारी थर्ड इक्वेशन थी, और फोर्थ इक्वेशन थी three two a plus three b equals to thirteen, right. ये हमारी थर्ड इक्वेशन और ये हमारी फोर्थ इक्वेशन। आप देखिए यहाँ पे दोनों कॉफिशिएंट्स के अलग अलग हैं, दोनों वेरिएबल के, राइट। तो हम इसको मल्टीप्लाई ऊपर करें और इसको नीचे, या इसको ऊपर या इसको नीचे, बात एक ही है। तो मैंने यहाँ पे टू से मल्टीप्लाई कर दिया और यहाँ पे थ्री से, तो फिर हमारा कौन सा वेरिएबल इक्वल आ जाएगा, ए, राइट। तो हमने लिखा multiplying equation third by two and equation four by three. तो ये कितना आ गया, थ्री टू ज़ा six a plus four b equals to twenty four and six a plus nine b equals to thirty nine. Sign change करने पड़ेंगे क्योंकि दोनों के साइन सेम थे और आपस में कैंसिल हो गए। अब देखिए नाइन एक माइनस का है और फोर प्लस का है, तो आपस में सब्ट्रैक्ट हो जाएंगे और साइन बड़े वाले का लग जाएगा। तो ये आ गया माइनस का फाइव बी इक्वल्स टू, यहाँ पे भी ऐसी होगा, तो ये आ गया फाइव और वन। अब माइनस माइनस कैंसिल हो गए तो बी कितना आ गया, fifteen upon five, that is three, right. अब हम बी की वैल्यू रख लेंगे, putting b equals to three in equation third, third में रख लीजिए, फोर्थ में रख लीजिए, किसी में भी रख लीजिए। तो ये आ गया three a plus two into b equals to twelve. तो three a plus six equals to twelve, तो थ्री ए कितना आ गया, ट्वेल्व माइनस सिक्स हो गया, तो थ्री ए आ गया सिक्स के इक्वल और ए आ गया six upon three, that is two, right, a two आ गया। आप देखिए वन अपॉन एक्स हमने ए की इक्वल माना था और वन अपॉन एक्स ए है हमारा टू, तो ये उधर चला गया और टू इधर ले आए डायरेक्टली, तो ये आया one upon two equals to x, x की वैल्यू आ गई वन अपॉन टू। इसी तरीके से हमने वन अपॉन वाई को हमने बी माना था, तो वन अपॉन वाई बी की वैल्यू आई थ्री, तो थ्री नीचे आ गया ऊपर से और वाई ऊपर चला गया, तो हमने क्या लिखा one upon three equals to y. तो हमें पता चल गया कि x की वैल्यू है वन अपॉन टू और y की वैल्यू है one upon three is the answer.